सिवान के बढ़रिया में खुला सिवान इंटरनेशनल स्कूल में बहुत सारी फैसिलिटी दी गई हैं जैसे स्मार्ट क्लासेज, इंडोर गेम्स, लाइवरेरी, कम्प्यूटर लैब, मैथ लैब, साइन्स लैब की बेहतरी इन्शुविदा है सिवान में लगवक सभी प्राइवेट स्कूल री अड्मीशन के नाम पर मोटी रकम लेते हैं, लेकिन हमारे विद्याले में री अड्मीशन के नाम पर कोई फीस नहीं ली जाएगी इसके साथ ही अभी अड्मीशन भी सिवान इंटरनाशनल स्कूल में फ्री किया जा रहा है इस स्कूल में आये सिवान इंटरनेशनल स्कूल में एक बार देखें फिर उसके बाद से आप फुदी एड्मिशन कराना चाहेंगे क्योंकि हमारे यहां केंटीन सीजी टीवी केमरा और साइन्स लेब मैट्स लेब स्मार्ट क्लासेज किसी विदाय उखलब है मुझे बहुत खुशी हो रही है कि एक छोटे से गाउं में सारी फैसलेटी से लेज एक स्कूल खुला हुआ मैं थैंक्स कहना चाहता हूँ इस स्कूल के चेर्मेन मिस्टर राजा का जो इन्होंने बहुत ही अच्छी पहल किये एक गाउं में क्योंकि अभी तक हम देखते आ रहे थे कि मेट्रो सीटी में यह सारी फैसलेटी मिलती हैं बच्चों को लेकिन इस गाउं के अंदर जो स्कूल खुला हुआ है सीवान इंटरनेशन अपने में एक मतलब एक मिसाल है और मैं उन सारे पेरेंट्स से यह अपील करना चाहता हू कि एक बार सेवा का मौका दे अपने बच्चों को इस स्कूल में भेजें और मिस्टर राजा जो चेयर में उन्होंने एक मतलब की एक उन गरीब बच्चों का भी धियान रखा है जो कि बच्चे पढ़ना तो चाहते हैं लेकिन वो पढ़नी पाते हैं पैरेंट्स उनको नहीं सकते अपने बच्चों के अच्छे स्कूल में उनके लिए निशूल के मतलब यहां पर पढ़ाई यहां पर उपलब दे इस स्कूल में बहुत सारी फसिलिटीज दी गई हैं जैसे कि स्मार्ट क्लासेज है और इंडोर गेम्स क्लास है लाइब्रेरी कंप्यूटर मतलब अगेरा है और ले ग्रूप सेक्शन है हमारे यहां जो प्री प्राइमरी से लेके क्लास तेन तक है और इस स्कूल में फिलाल हम लोगों ने पूरा निशुलक फीस रखा है कोई अड्मिशन चार्ज नहीं रखा है हमने और आगे भी हम यह उमीद रखते हैं कि हम नेक कि हर स्कूल प्राइबेट सेक्टर वाले जो है वो फ्री री अड्मिशन लेते हैं तो यह चीज हम लोग ध्यान में रखते हुए यह कि हम लोग री अड्मिशन चार्ज जो है वो हम लोग नहीं लेगे कोविट को लेकर कि यह है कि जितने रूल्स रेगुलेशन सरकार ने हमें दी है उसका पालन करेंगे और इस चीज़ का बच्चों पे भी खास तौर पे ध्यान दिया जाएगा बच्चे जब भी आएंगे उनको सानिटाइस किया जाएगा बस की सीटे सानिटाइस की पैरेंट से यही अपील करेंगे कि आप हमें एक बार जरूर मौका दें हम लोग आपको निराश नहीं करेंगे एक बार हमें बिल्कुल एक चांस जरूर दें